आप सभी को मालूम होगा कि 1 फरवरी 2019 से प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना लाई गई थी, ये योजना लॉन्च की गई थी और इसके तहत आप देखते होंगे कि हर साल हमारे देश के किसानों को छः हज़ार रुपये दिए जाते हैं, दो दो हज़ार रुपये की किस्त करके। हर चार महीने में आप देखते होंगे दो हज़ार रुपये किसानों के खाते में भेजे जाते हैं और इसका मकसद यही रहता है कि किसानों को कुछ तो लाभ मिले। तो इस योजना के बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास रखा करिएगा, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछ लेते हैं। और वैसे भी मुझे लगता है कि हम सभी लोग किसानी खेती से जुड़े हुए हैं, किसानों से जुड़े हुए हैं, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट। और इस योजना के तहत प्रतिवर्ष केंद्र सरकार छः हज़ार रुपये की राशि तीन समान किस्तों में सीधे भूमि धारक किसानों के बैंक खाते में स्थानांतरित करती है और इसे फरवरी 2019 में लॉन्च किया गया था। और यह भारत सरकार के 100% वित्त पोषण के साथ एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। इसमें राज्यों का कोई योगदान नहीं रहता है। इसे पूरा वित्त कौन देता है, पैसा कौन उपलब्ध करवाता है? केंद्र सरकार, भारत सरकार। और इसे केंद्रीय कृषि किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा क्रियान्वित किया जा रहा है। तो ये भी पूछ लेगा कि किस मंत्रालय के अंडर में आती है, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के। और लाभार्थी किसान परिवारों की पहचान पूरी जिम्मेदारी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की सरकार ही करती है। और इसका उद्देश्य यही है कि प्रत्येक फसल चक्र के अंत में प्रत्याशित कृषि आय के अनुरूप उचित फसल स्वास्थ्य और उचित पैदावार सुनिश्चित करने के लिए विभिन्न आदानों की खरीद संबंधी छोटे और सीमांत किसानों की वित्तीय जरूरतों का पूरा करना और इस तरह के खर्चों को पूरा करने के लिए उन्हें साहूकारों के चंगुल में पड़ने से बचाना और खेती की गतिविधियों में उनकी निरंतरता निरंतरता सुनिश्चित करना इस योजना का मकसद है। लेकिन आप सभी जानते हैं कि देखिए छः हज़ार रुपये में साल का कुछ नहीं होता है। आप देखिए बीज का मूल्य आपको मालूम होगा, खाद का मूल्य मालूम होगा और खेती में आप देखते हैं कि सिंचाई की बात होती है, बहुत सारी जगह आप देखते हैं कि धन खर्च होता है। लेकिन कुछ ना मिलने से अच्छा है कि कुछ तो मिले, ठीक है। तो उसी की बात हो रही है। इसके बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास जरूर रखिएगा। और दिसंबर 2018 से प्रभावी प्रभावी हुआ था, तो ये भी आप लोग मालूम करिएगा।